नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Risk Reward Ratio tool के विषय में। दोस्तों, आपने मेरे चैनल पर Risk Reward Ratio का वीडियो तो जरूर देखा होगा। अगर आपने नहीं देखा है तो आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाकर या ऊपर आई बटन पर क्लिक करके Risk Reward Ratio का वीडियो देख सकते हैं, जिसमें हमने समझा था कि Risk Reward Ratio क्या होता है और एक ट्रेडर के लिए Risk Reward Ratio को समझना कितना जरूरी है। तो दोस्तों, अब होता क्या है ना कि कई ट्रेडर को Risk Reward Ratio calculate करने में बड़ी समस्या आती है और कुछ ट्रेडर्स समझ ही नहीं पाते हैं कि हमें Risk Reward Ratio calculate कैसे करना है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो चिंता मत कीजिए, क्योंकि आज हम समझने वाले हैं Risk Reward Ratio tool के विषय में। इस टूल की मदद से आपको सीधे सीधे ही यह पता चल जाएगा कि ट्रेड में आपका Risk Reward Ratio कितना है। तो चलिए अब हम सीधे चार्ट पर इसे समझ लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम Risk Reward Ratio tool के विषय में कुछ बेसिक जानकारी जान लेते हैं। आपको वीडियो में जो यह टूल दिखाई दे रहा है इसे हम कहते हैं risk reward ratio calculation tool. इसमें जो आपको सेंटर में जो लाइन दिखाई दे रही है, इस लाइन को हम उस जगह पर सेट करते हैं जहां पर हमने बाइंग या सेलिंग करी हो। इसके बाद ये जो आपको नीचे वाली लाइन दिखाई दे रही है, ये लाइन हमें उस जगह पर सेट करनी है जहां पर हम स्टॉप लॉस लगाएंगे। और इसके बाद जो ऊपर वाली लाइन है इसे हम उस जगह पर सेट करते हैं जहां पर हमें टारगेट लगाना है। और यह बीच वाली जो लाइन है यह हमें सीधे सीधे यह बताती है कि ट्रेड में हमारा Risk Reward Ratio कितना है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए अब हम सीधे टॉपिक पे आते हैं और सबसे पहले हम समझते हैं कि जब हम बाजार में बाइंग की पोजीशन बनाएंगे उस वक्त हम Risk Reward Ratio को कैलकुलेट कैसे करेंगे। तो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमें बुलिश बैट पैटर्न चार्ट में बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर यह करना है कि हमें टूल्स वाले सेक्शन में जाना है और यहाँ पर हमें क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर Long Position का यह टूल दिखाई दे रहा है, आपको इसे सिलेक्ट कर लेना है और जिस जगह से हमें बाइंग करनी है हमें वहां पर इसे क्लिक करना है। तो जैसा कि यहाँ पर इस कैंडल में हमारा बुलिश बैट पैटर्न कंप्लीट हो गया है, इसका मतलब ये है कि हम इस वाली कैंडल में बाय करेंगे। तो मैं यहाँ पर एक बार इसे क्लिक कर देता हूँ। अब हम इस टूल की सेटिंग में जाते हैं और यहाँ से टेक्स्ट की साइज को थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और इसे अप्लाई कर देते हैं। जैसा कि हम यहाँ पर पॉइंट एक्स का स्टॉप लॉस लगाएंगे तो यहाँ पर जैसा कि आपको ये स्टॉप दिखाई दे रहा है, हम इस लाइन को पॉइंट एक्स तक लेकर आते हैं। और जैसा कि हमने इस पैटर्न के वीडियो में डिस्कस किया था, हम यहाँ पर पॉइंट सी के टारगेट को ही अपना 100% टारगेट मानेंगे। तो ये जो टारगेट वाली लाइन है इसे मैं खींचकर पॉइंट सी तक लेकर जाता हूँ। तो जैसा कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है risk to reward ratio 1.77, मतलब कि यहाँ पर आपका Risk Reward Ratio 1:177 का है। मतलब कि यहाँ पर आप अगर 1 रुपए का स्टॉप लॉस लगा रहे हैं तो उस 1 रुपए के स्टॉप लॉस पर आपको 1 रुपए और 70 पैसे का रिवॉर्ड मिल सकता है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप बाइंग की पोजीशन के साथ Risk Reward Ratio tool का इस तरह से उपयोग कर सकते हैं। जहां पर आपने बाइंग करी है वहां पर इस टूल का सेंटर पॉइंट होगा और जहां पर आप स्टॉप लॉस लगा रहे हैं वहां पर यह स्टॉप लॉस वाला पॉइंट होगा और जहां पर आपका टारगेट है वहां पर आपको इस टारगेट वाली लाइन को सेट करना है। तो चलिए अब हम समझ लेते हैं कि शॉर्ट सेलिंग के साथ हम Risk Reward Ratio tool का उपयोग कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें बेरिश बटरफ्लाई पैटर्न दिखाई दे रहा है। तो अब हमें एक बार फिर से टूल्स में जाना है और यहाँ पर Short Position के इस टूल को सिलेक्ट कर लेना है। अब हमें इसे वहां पर क्लिक करना है जहां पर हमें शॉर्ट सेलिंग करनी है। तो इस वाली कैंडल में हमारा पॉइंट डी बन चुका है, मतलब कि इस कैंडल में हम यहाँ कहीं पर शॉर्ट सेलिंग करेंगे। इसके बाद इस पैटर्न में हम स्टॉप लॉस लगाते हैं पॉइंट डी के ऊपर का। तो अब मैं इस लाइन को खींचकर पॉइंट डी तक लेकर आ जाता हूँ और मैं यहाँ पर सेटिंग में जाकर एक बार फिर से टेक्स्ट की साइज को बड़ा कर देता हूँ और इसे ओके कर देता हूँ। और इस पैटर्न के साथ हमारा टारगेट होगा पॉइंट सी का। तो मैं इस टारगेट की लाइन को खींचकर पॉइंट सी तक लेकर आता हूँ। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा रिस्क टू reward ratio 1:9.41 का है। मतलब कि यहाँ पर हमारे स्टॉप लॉस की तुलना में हमारा टारगेट 1:9 का है। मतलब कि हमारा स्टॉप लॉस अगर 1 रुपए का है तो हमारा टारगेट 9.5 रुपए के लगभग का है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप शॉर्ट सेलिंग के साथ Risk Reward Ratio tool का उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों यह थी Risk Reward Ratio tool के विषय में संपूर्ण जानकारी। उम्मीद है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपके दिमाग में है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। गुड बाय, धन्यवाद।